सभी को नमस्कार और मेरी कक्षा में आप सबका स्वागत है। इस मंच से कक्षा लेने का एक नया अनुभव करवाने के लिए मैं हमारे सचिव जी का और अन्य अधिकारियों का आभार व्यक्त करती हूँ। बच्चों, आपको कहानी सुनना अच्छा लगता है ना? और हमें भी कहानी सुनाकर आपको विषय प्रवेश कराने में आसानी हो रही है। तो बच्चों, कहानी सुनोगे? तो सुनो। एक आलसी लड़का था। आलसी लड़का यानी बहुत लेजी बॉय। वह बहुत आलसी था। कक्षा में वह सबसे पीछे रहता था। कोई काम नहीं करता था और न ही कोई कार्य समय पर करता था। उससे अध्यापक भी बहुत परेशान थे। एक दिन अध्या एक उदाहरण देती हूँ, उससे आपको पता चलेगा कि वो कितना आलसी था। एक दिन एक अध्यापक ने कहा कि आने वाले भविष्य में एक ऐसी टैबलेट आएगी जिसे खाते ही हमारा पेट भर जाएगा। तो तब से वो सोचने लगता है कि न न जाने वो टैबलेट कब आएगी। अब देखो कितनी मेहनत करना पड़ता है। थाली में खाना डालना, उसमें दाल डालना, सब्जी डालना, उसे मिलाना, फिर उंगलियों से उसे उठाना, मुंह में डालना, चबाना और फिर निगलना। बाप रे, कितने सारे काम करने पड़ते हैं। तो आप समझ गए होंगे बच्चों कि वो कितना आलसी था। स्वयं के खाने में भी आलस्य करता था। तो एक दिन अध्यापक को सूझा कि इसका आलसीपन दूर किया जाए या ये कितना आलसी है इसका पता लगाया जाए। तो उन्होंने उस आलसी बालक को बुलाया और कहा, देखो दो दिन की छुट्टी है, दो दिन विद्यालय बंद है, मैं तुम्हें एक जादू की छड़ी देता हूं। जादू की छड़ी यानी मैजिक स्टिक। तुम इसे अपने घर ले जाना, इसकी महिमा बड़ी है। इस छड़ी से यदि लोहे की छड़ी को स्पर्श किया जाए तो वह सोने में बदल जाती है। लड़का बहुत खुश हुआ और खुशी खुशी अध्यापक से वो छड़ी ले ली। लेकिन अध्यापक ने कहा, इसके भी कुछ नियम हैं, तुम्हें रोज स्नान करना पड़ेगा सुबह और उसको पूजा गृह में रखना पड़ेगा, इसकी पूजा करनी होगी। पूजा करने के पश्चात तुम्हें बाजार जाना होगा और वहां से लोहे की छड़ियां लाना होगा। लोहे की छड़ियां यानी आयरन रॉड्स, जो हम घर बनाते हैं ना तब यूज करते हैं ना, वो प्रयोग करते हैं, वही है लोहे की छड़ियां।
और तुम्हें वह घर पर लाना होगा, क्योंकि छड़ी को बाहर नहीं ले जाना है। और फिर उसके बाद इसके स्पर्श से वो छड़ियाँ सोने में परिवर्तित हो जाएगी। बच्चे ने कहा, ठीक है। फिर अध्यापक ने कहा, और ये याद रखना, सायंकाल यानी सूर्यास्त से पहले ही इसका प्रयोग करना, उसके बाद सूर्यास्त के बाद ये कार्य नहीं करेगी। और दूसरे दिन मैं शाम को तुम्हारे घर आऊंगा और ये छड़ी वापस लेकर जाऊंगा। वह बालक खुशी से वह ले लिया, अध्यापक को धन्यवाद कहा और घर चला गया। उस दिन उसने रात को आराम से विश्राम किया, सो गया। जैसे कि आप भी करते हैं ना, जब छुट्टी होती है तो देर से उठते हैं ना। अब ये तो आलसी बालक था, वह भी दूसरे दिन देरी से उठा। उठते ही देखता क्या है, सूर्य सर पे सवार है। अब वह अपनी आदत के अनुसार बैठ गया। बैठकर सोचने लगा, अभी मैं स्नान करूंगा, पूजा करूंगा, बाजार जाऊंगा, लकड़ियां छड़ियां लेकर आऊंगा और फिर सोने की छड़ी में बदलूंगा। बाप रे, कितना काम है, पहले ही देरी हो गई। ऐसा करता हूं, मैं कल ये काम करूंगा। ऐसा सोचकर उसने वह पहला दिन व्यर्थ कर दिया। अब दूसरा दिन आया। दूसरा दिन क्या देखता है, थोड़ी सी देर से उठा वो। उसके बाद उसने स्नान किया। स्नान करते समय फिर वही, वह पानी से खेलने लग गया। फिर अचानक उसे याद आया, मुझे तो पूजा करनी है। वह फिर जल्दी से स्नान कर कर उस छड़ी की पूजा गृह में रखकर पूजा की। इसके पश्चात वह बाजार जाने के लिए तैयार हुआ। फिर वह सोचने लगा, अरे मैं बाजार जाऊंगा तो वहां तोल मोल करते हुए ढूंढते हुए बहुत देर हो जाएगी। ऐसे करता हूं, पहले मैं खा लूंगा, उसके बाद जाऊंगा। यह सोचकर वह बालक भर पेट भोजन करता है। भोजन करने के बाद फिर सोचता है, ऐसे करता हूं, अभी खाना खाया हूं ना, थोड़ी देर लेट जाऊंगा, उसके बाद बाजार जाऊंगा। वह वैसे ही करता है, थोड़ी देर लेट जाता है, उसकी आंख लग जाती है, उसे नींद आ जाती है। फिर जब वह हड़बड़ा कर उठता है तो देखता क्या है, दोपहर हो गई है। उसे कुछ सूझता नहीं है, समझ में नहीं आता कि मैं क्या करूं। इसके बाद वो बैठकर सोचने लगता है, मैं अब बाजार जाऊंगा।
वहाँ लोहे की छड़ियाँ कहाँ मिलती है वो पता करूँगा, उस दुकान में जाऊँगा और जाने के बाद उससे तोल मोल करूँगा और वह कम न दिए भाव तो मैं दूसरी दुकान जाऊँगा, वहाँ भी भाव पूछूँगा, फिर मैं तुलना करूँगा किसके भाव कम है, फिर उस दुकान से लोहे की छड़ियाँ लूँगा। लोहे की छड़ियाँ लेने के बाद मैं रिक्शा बात करूँगा, रिक्शे वाले से भी भाव करूँगा, वह मुझे ज़्यादा मूल्य बोलेगा, तब मैं नहीं आने जैसा नाटक करूँगा। जब मैं आगे बढ़ जाऊँगा तो वह मुझे बुलाएगा, तब जाकर मैं अपना सामान वो रिक्शे में डालूँगा। डालने के बाद फिर मैं वो छड़ियाँ, लोहे की छड़ियाँ लेकर घर वापस आऊँगा। लेकिन क्या है, ये देखते सोच रहा था, अरे बाप रे, इतना सारा काम करना पड़ रहा है मुझे, ये सारा काम करते करते तो सूर्यास्त हो जाएगा। जब सूर्यास्त ही हो जाएगा तो मैं इतनी मेहनत क्यों करूं? तो वह यह सोचते रहा कि मैं जाऊं या न जाऊं। इसी में सूर्यास्त हो गया। जब सूर्यास्त हो गया उसके बाद उसके अध्यापक उसके घर आए। उन्होंने कहा कि तुमने तो बहुत सारा सोना जमा कर लिया होगा, लेकिन वह लड़का अपना सा मुंह लेकर रह गया। उसने छड़ी वापस की और कुछ बोल न सका। तो बच्चों, इसे आपको क्या पता चला? इस कहानी से आपने कुछ सीखा? सीखा ना कि हमें आलस्य नहीं करना चाहिए, है ना? और कोई भी काम कल पर नहीं टालना चाहिए, है ना? इसके बारे में एक दोहा तो आपने सुना ही होगा, है ना, कि काल करे सो आज कर। मैं आज आपको एक छोटी सी कविता सुनाती हूँ, सुनिए। कल की बात करो मत बच्चों, आज अभी सब काम करो। काम बड़ा है जग में सबसे, इसका तुम सम्मान करो। कल की बातें करने वाले सब पीछे रह जाते हैं और काम को करने वाले आगे बढ़ते जाते हैं। जीवन में संघर्ष करो तुम, अगर तुम्हें कुछ करना है। काम करो, बस काम करो, यदि जग में नाम कमाना है। तो बच्चों, अगर जग में यानी दुनिया में नाम कमाना हो तो तुम्हें काम करना ही होगा, है ना? आप लोग सोचिए, सुबह से लेकर रात तक आप लोग न जाने कितने काम करते हैं, करते हैं ना? देखिए क्या करते हैं, उठना, मुंह धोना, व्यायाम करना, पढ़ना, लिखना, हम्म, खेलना, चलना, हम्म, धोना, सोना, है ना, ये सारी क्रियाएं आप लोग करते हैं, है ना बच्चों। ये जो काम आप लोग कर रहे हैं ना, ये कार्य को क्रियाएं कहते हैं। यानी उठना, खेलना, मलना, धोना, ये जो क्रियाएं हैं ना बच्चों, ये ये शब्द द्वारा ही हमें पता चल रहा है कि ये किसी काम को दर्शा रहे हैं। आप लोग कहानी याद करिए, वो भी तो यही सोचता था, खाना, चबाना, मिलाना, डालना, निगलना, ये जो वो सोचता था ना, काम सोचते सोचते थक जाता था ना। तो बच्चों यही तो क्रियाएं हैं। ये काम ही, जो काम, जो शब्द हमें बता रहे हैं कि ये काम चल रहा है या हो रहा है, वही तो क्रियाएं हैं। तो देखिए, क्रिया जिन शब्दों से कार्य का होना या करने का बोध हो या हो, वो शब्द क्रिया कहलाते हैं। तो बच्चों क्रिया की ये है कि जो शब्द से हमें पता चले कि काम हो रहा है या काम चल रहा है, वही क्रिया है। तो याद रखो बच्चों, क्रियाओं में बहुत ताकत है। हाँ? आजकल लॉकडाउन है ना, इसलिए क्रियाएं ठप है, काम ठप है, है ना। तो ये क्रियाएं क्या है, क्रियाओं द्वारा ही कार्य रुक गया है। ज, तो आप देखिए पूरे देश में इस महामारी से हम लोग लड़ रहे हैं और बड़े से बड़ा देश क्या कर रहा है कि है ना, आगे की चिंता कर रहा है कि आर्थिक व्यवस्था क्या होगी, हमारी इकोनॉमिकल कंडीशन देश की क्या होगी। तो बच्चों क्रियाएं, कार्य देश की आर्थिक व्यवस्था को भी प्रभावित करते हैं। इतनी शक्ति है क्रियाओं में। तो ये क्रियाएं है क्या? हाँ? तो क्रियाएं काम करने को कहते हैं। हुँ? अब गणित है, मैथ्स है। अब मैथ्स में देखिए आप क्या रहता है, जोड़ना, घटाना, प्लस माइनस, यही तो रहता है। तो ये भी तो क्रियाएं हैं, है ना। और विज्ञान में हम क्या पढ़ते हैं, विज्ञान में भी रिएक्शन होते हैं। रसायन शास्त्र में देखिए इस रिएक्शन भी क्या है, ये भी तो क्रियाएं हैं। तो बच्चों क्रियाओं में बहुत शक्ति होती है, ये सारे कार्य क्रियाएं कहलाती है। अब तो ये सब विषयों की बात हो गई, अब भाषा की बात करेंगे। तो भाषा में भी क्या है, हर भाषा में क्रियाओं का जिक्र है। ऐसी कोई भाषा नहीं जहां क्रियाओं का उदाहरण ना हो या क्रियाओं का जिक्र ना हो। हमारे यहाँ telugu और अंग्रेजी भाषा बोली जाती है। telugu में भी क्या कहते हैं कि పనులను గురించి తెలిపే పదాలను క్రియ అంటారు।
और अंग्रेजी में इसे वर्ब कहते हैं। वर्ब क्या है? Verb are the action words. तो बच्चों, ये क्या है? कभी भी याद रखिए कि क्रियाएं मनुष्य ही करते हैं या प्राणी करते हैं। जो क्रिया करता है वह सजीव है और निर्जीव वो है जो क्रियाएं नहीं करता। ठीक है, तो क्रियाएं क्या है? क्रियाओं के उदाहरण कुछ देखिए। देखिए, हंसना, रोना, खाना, पीना, खेलना, भागना, लड़ना, मारना, चिल्लाना, देखना, सुनना, धोना, खरीदना। बच्चों, ये क्या है? ये सब क्रियाएं हैं, है ना? तो इन क्रियाओं का रूप भी होता है, हा? तो अब हम देखेंगे क्रिया का रूप। क्रिया शब्द, देखिए क्रिया का रूप। क्रिया शब्द क्रू धातु से बना है, जिसका अर्थ है करना। अर्थात क्रिया का अर्थ है काम का करना, है ना? किसी कार्य की चेष्टा क्रिया कहलाती है। क्रिया का मूल रूप धातु कहलाता है, यानी हम जो कार्य करते हैं ना वही क्रिया है। और क्रिया का मूल रूप धातु कहलाता है, यानी जिस मूल शब्द से क्रिया का निर्माण होता है उसे धातु कहते हैं। जैसे आ, जा, खा, पी, पढ़, लिख, बैठ, खेल, चल आदि। ये सब क्या है बच्चों? ये क्रियाएं हैं। ये क्रियाओं का धातु रूप है। और इस धातु रूप में अगर ना प्रत्यय जोड़ें तो क्रिया का सामान्य रूप बनता है। हम्म, जैसे कि धातु रूप पढ़ है, इसमें अगर हम ना प्रत्यय जोड़ेंगे तो पढ़ना होगा। धातु में आ, धातु आ है और इसमें हम ना प्रत्यय जोड़ेंगे तो आना होगा। वैसे ही चल धातु है, उसमें ना जोड़ेंगे तो चलना होगा। तो बच्चों, आपको पता चला कि क्रिया की परिभाषा क्या है और क्रिया का रूप क्या है। अब हम जानेंगे क्रिया का महत्व। क्रिया वाक्य में सबसे महत्वपूर्ण होती है बच्चों। हम्म? क्रिया के बिना कोई वाक्य नहीं बनता। आप लोग कोई वाक्य देखिए, सोचिए कि क्रिया के बिना कोई वाक्य बनता है क्या? बिल्कुल नहीं।
कई बार केवल क्रिया शब्द भी वाक्य के रूप में कार्य करती है। हुँ? कई बार देखिए क्रिया शब्द हम वाक्य पूरा न बोलकर सिर्फ क्रिया शब्द बोलते हैं और अपना काम चला लेते हैं, वाक्य का काम चला लेते हैं। जैसे उठो, लिख, आ, जा करते हैं ना, तुम आओ, ऐसे वाक्य न बोलकर सिर्फ आ, खा, जा कहते हैं ना। तो एक वाक्य का कार्य हम क्रिया शब्द से भी कर लेते हैं। और बच्चों, क्रिया का रूप लिंग, वचन और पुरुष के कारण बदलता है। हम्म? क्योंकि क्रिया क्या है, एक विकारी शब्द है। विकारी का अर्थ आप लोग तो जानते हैं ना, क्योंकि लिंग के पाठ में, परसों समास के पाठ में भी अध्यापकों ने बताया कि विकारी क्या है। विकारी वे शब्द होते हैं जो लिंग, वचन और काल के कारण जिनमें परिवर्तन आता है। तो क्रिया भी विकारी शब्द है जिसका लिंग, वचन और पुरुष के कारण वे बदलते हैं। तो देखिए क्रिया का लिंग रूप, क्रिया का रूप, लिंग, लिंग कितने होते हैं बच्चों? लिंग दो होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग, है ना। तो स्त्रीलिंग में क्या कहेंगे हम लोग? लड़की लिखती है। और पुल्लिंग में कहेंगे लड़का लिखता है। तो यहाँ देखिए लड़की लिखती है, यहाँ क्रिया क्या है? लिखती है है। और जबकि पुल्लिंग में क्या हो रहा है? लिखती है जाकर लिखता है हो गया, यानी लिंग लिंग क्या है? परिवर्तित होने पर क्रिया भी परिवर्तित होती है, यानी क्रिया लिंग, वचन और पुरुष के कारण अपना रूप बदलती है। अब ये हो गया लिंग के कारण क्रिया का रूप में परिवर्तन। अब देखिए वचन के कारण भी क्रियाओं में परिवर्तन आता है। तो बच्चों वचन भी कितने होते हैं? दो होते हैं ना, एक वचन और बहुवचन। बहुवचन तो एक वचन में देखिए, एक वचन में हम कहेंगे लड़का भागता है।
यह है लड़का भागता है, यानी ये क्या है? एक वचन में हुआ और इसका बहुवचन रूप होगा लड़के भागते हैं। तो यहाँ क्रिया का क्या रूप होगा? भागता है, और यहाँ होगा भागते हैं। तो देखो बच्चों, यहाँ क्रिया का रूप वचन के कारण बदला, विकार आया ना इसमें, लिंग के कारण विकार आया है और वचन के कारण विकार आया है। इसी तरह पुरुष के कारण भी इसमें विकार आता है। पुरुष यानी पुरुषवाचक सर्वनाम हमने पढ़ा है ना, उसमें क्या पढ़ा? उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। तो उत्तम पुरुष में मैं खाता हूं, है ना, मैं खाता हूं, उत्तम पुरुष। मध्यम पुरुष में क्या होगा? तुम खाते हो। और अन्य पुरुष में होगा वह खाता है, है ना। यहाँ देखिए, यहाँ मैं खाता हूं, यहाँ क्या है क्रिया बच्चों? यहाँ खाता हूं क्रिया है, और यहाँ है खाते हो, और यहाँ है खाता है। ये क्रिया शब्द में क्यों आया विकार, ये क्यों आया परिवर्तन? क्योंकि क्रिया एक विकारी शब्द है। ये लिंग, वचन और पुरुष के कारण इसमें परिवर्तन होता रहता है। और बच्चों, क्रिया समय सीमा के बारे में संकेत करती है। समय सीमा का अर्थ है काल, और हमारे hindi में कितने काल है? समझे? भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्य काल। तो इसमें भी परिवर्तन या ये काल किस घटना, ये घटना किस काल में घटित हुई है, इसकी जानकारी भी हमें क्रियाओं द्वारा ही पता चलती है। तो देखिए, मीरा पत्र लिखती है, ये है वर्तमान काल। ये भूतकाल में होगा मीरा पत्र लिखी।
और भविष्य काल में होगा मीरा पत्र लिखेगी, है ना? तो ये देखिए बच्चों, क्रिया समय सीमा के बारे में पता क्रिया द्वारा ही चलता है हमारे, हमें। कैसे बोलते हैं? ये लिखती है, लिखती है क्या है? क्रिया है, क्रिया है ना? तो लिखती है द्वारा ही हमें पता चल रहा है कि ये किस समय ये घटना घटित हुई है या हो रही है। तो इस लिखती है क्रिया के कारण ही हमें पता चल रहा है कि ये वर्तमान काल में हो रहा है। और ये मीरा पत्र लिखी, यानी इस लिखी द्वारा हमें पता चल रहा है कि ये क्रिया समाप्त हो चुकी है, वह वह कार्य कर चुकी है। तो ये हुआ भूतकाल। और वैसे ही मीरा पत्र लिखेगी, इस लिखेगी क्रिया द्वारा ही हमें पता चल रहा है कि ये अभी घटित नहीं हुई है, ये घटना आने वाले समय में वो पत्र लिखेगी। तो बच्चों, इस प्रकार क्रिया, वचन, लिंग, पुरुष को के बारे के बारे में हमें बताते हैं या उसका रूप बदलता है और समय सीमा के बारे में संकेत देती है। अब हम आएंगे वाक्य में क्रिया, क्योंकि क्रिया के प्रकार समझने के पहले जब तक आप इन वाक्य में क्रिया नहीं समझेंगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा। तो देखिए, वाक्य में साधारणतः कर्ता, कर्म और क्रिया होते हैं। वाक्य में क्रिया करने वाले को कर्ता कहते हैं, है ना? जो काम करता है ना उसे, जो काम करता है उसे ही कर्ता कहते हैं। और कर्म, क्रिया का प्रभाव जिस पर पड़ता है उसे कर्म कहते हैं। तो बच्चों, एक उदाहरण देखिए, आपको समझ में आएगा। माँ कपड़े धो रही है। तो बच्चों, यहाँ माँ कपड़े धो रही है, इसमें धोना, धो रही है क्या है? क्रिया है। और वो क्रिया कौन कर रही है? माँ कर रही है, है ना? तो माँ क्या हो गई? कर्ता हो गई, है ना? और क्या धो रही है, यानी क्रिया के साथ जब क्या लगाया जाता है तो उत्तर रूप में जो हमें प्राप्त होता है उसे कर्म कहते हैं। तो यहाँ माँ कर्ता हुई, कपड़े कर्म हुए और धो रही है क्रिया हुई। तो बच्चों, ये हमने अब तक पढ़ा वाक्य क्रिया की परिभाषा, क्रिया का रूप, क्रिया का महत्व और वाक्य में क्रिया। अब हम आएंगे क्रिया के प्रकार। क्रिया के दो प्रकार हैं, कर्म के आधार पर क्रिया और दूसरी संरचना के आधार पर क्रिया।
कर्म के आधार पर क्रिया के दो भाग हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। तो हम पहले कर्म के आधार पर सकर्मक क्रिया की बात करेंगे। स, सकर्मक यानी स का अर्थ है साथ और कर्मक का अर्थ है कर्म के, यानी जो क्रिया कर्म के साथ होती है उसे सकर्मक कहते हैं। हम्म, उदाहरण यानी कर्म के साथ क्रिया कैसे रहती है, आप उदाहरण देखिए। रमेश आम खाता है, यहाँ खाता है क्रिया है और कौन खाता है ये? रमेश। रमेश क्या है? करता है, है ना। तो क्या खाता है क्रिया के साथ अगर हम क्या प्रश्न करेंगे और उसका उत्तर हमें प्राप्त होगा तो वह सकर्मक क्रिया होगी। और हम इस वाक्य में क्या पाते हैं? खाता है। क्या खाता है रमेश? आम खाता है। तो आम यहाँ कर्म हुआ, यानी खाता क्या है? सकर्मक क्रिया है, क्योंकि वह कर्म की अपेक्षा करती है और क्रिया का प्रभाव कर्ता पर नहीं बल्कि कर्म पर पड़ रहा है, इसीलिए ये क्या है? सकर्मक क्रिया है। सकर्मक क्रिया वाक्य में क्या होती है? क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़ता है और क्या प्रश्न करने पर उसका उत्तर हमें प्राप्त होता है, इसीलिए इसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। तो बच्चों उदाहरण देखिए, लिखना, पढ़ना, खरीदना, बेचना, उठाना, फेंकना, ये सब क्या है? ये सब सकर्मक क्रियाएं हैं। आप एक बार प्रश्न करके देखिए। लिखना, क्या लिखना कहेंगे क्या? नहीं ना। क्या पढ़ना, इसका उत्तर मिलेगा? हाँ बिल्कुल मिलेगा। क्या लिखना, क्या लिख रहा है, तो आप बोलेंगे पत्र लिख रहा है, निबंध लिख रहा है, कहेंगे ना। तो इसका उत्तर हमें प्राप्त हो रहा है, तो ये होगा सकर्मक क्रिया। ठीक है बच्चों, कुछ उदाहरण देखिए, ये चित्र देखिए सकर्मक क्रिया के। यहाँ क्या कर रही है माँ? माँ खाना बना रही है। आपकी भी माँ बनाती है ना खाना? तो यहाँ देखिए माँ खाना बना रही है। तो अगर हम यहाँ पूछे कि माँ क्या बना रही है, हाँ, क्रिया के साथ अगर हम क्या बना रही है प्रश्न करेंगे तो उत्तर आएगा खाना, यानी उस क्रिया का कर्म है। हम्म, जैसे सोनू पत्र लिखता है, है? और पवन पानी पीता है, दर्शक सिनेमा देखते हैं। आप लोग देखिए, सब पर क्रिया पर प्रश्न लगाइए, क्या, तो आपको उत्तर प्राप्त होगा। जैसे सोन लिखता है, सोनू ना क्या लिखता है, तो आप उत्तर देंगे पत्र लिखता है, है ना। और पवन पीता है, क्या पीता है, तो आपका उत्तर आएगा पानी पीता है, है ना। और दर्शक देखते हैं, क्या देखते हैं, तो ये देखने का भी कर्म है, तो ये हो गया सकर्मक क्रिया। आप समझ गए होंगे सकर्मक ऐसी क्रियाएं जो कर्म की अपेक्षा रखती है। अगर वाक्य में कर्म न हो तो भी कर्म की संभावना बनी रहती है और क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़ता है वाक्य में, तो ये सकर्मक क्रिया कहलाती है। ठीक है, अब हम आएंगे अकर्मक क्रिया के बारे में। बच्चों, अकर्मक क्रिया क्या है? अ, अ का अर्थ है बिना या नहीं, और कर्मक का अर्थ है कर्म के, यानी कर्म के बिना जो क्रिया आती है उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे लड़का रोता है, तो यहाँ क्या है? लड़का रोता है, तो यहाँ क्या रोता है आप प्रश्न करेंगे तो उत्तर की प्राप्ति नहीं होगी, क्योंकि रोना अकर्मक है, उसको वो कर्म की अपेक्षा नहीं करती, वो क्रिया अपने आप में ही वह पूर्ण अर्थ देती है, इसलिए रोना क्या है? अकर्मक है। कर्ता क्या है? लड़का, और रोता है क्रिया है, वहां कर्म की आवश्यकता ही नहीं। हम्म? तो क्रिया का प्रभाव सीधा कर्ता पर पड़ता है वाक्य में। हम्म? और उदाहरण देखिए, उसमें इसमें क्या का प्रश्न करने पर उत्तर क्या, किसे का उत्तर हमें प्राप्त नहीं होता। उदाहरण देखिए, हंसना, डरना, जागना, तैरना, सोना, उठना, बैठना, चलना, ये सब क्या है बच्चों? ये अकर्मक क्रियाएं हैं। ये अपने आप में पूर्ण क्रिया है, ये कर्म की अपेक्षा नहीं करती। हम्म? जैसे कि आप कहेंगे क्या हंसना, इसका उत्तर आपको प्राप्त नहीं होगा, इसीलिए ये अकर्मक क्रियाएं हैं, है? और वाक्य में क्रिया का प्रभाव सीधा कर्ता पर पड़ता है। उदाहरण देखिए, उदाहरण, अक्षय सोता है, कविता हंसती है, लड़का दौड़ता है, बच्चा तैरता है। तो देखिए सोता है, क्या सोता है आप प्रश्न करेंगे तो उत्तर प्राप्त होगा क्या आपको? नहीं ना। हाँ, और कविता हंसती है, कविता हंसती है, क्या हंसती है, इसका उत्तर आपको प्राप्त नहीं होगा, क्योंकि ये क्रिया अपने आप में ही पूर्ण है, न ये कर्म की अपेक्षा नहीं कर रही है, इसीलिए यह पूर्ण क्रिया है। लड़का दौड़ता है, क्या दौड़ता है? ये उत्तर आपको प्राप्त नहीं होगा। कौन दौड़ता है का उत्तर करता होगा, लड़का दौड़ता है, पर कर्म प्राप्त नहीं होगा। तैरता है बच्चा, तो क्या तैरता है आप प्रश्न नहीं करेंगे। आपको एक उदाहरण दूंगी मैं। जैसे कि आप एक मित्र के घर गए, उस मित्र का नाम रमेश है। जब रमेश के घर गए और उसकी माँ ने कहा रमेश तो लिख रहा है, तो आपके दिमाग में प्रश्न आ गया कि क्या लिख रहा है। चाहे वो पत्र लिख रहा है, निबंध लिख रहा है या उत्तर लिख रहा है, कुछ भी हो सकता है, है ना। उसी प्रकार अगर आप घर गए और उनकी माँ ने कहा रमेश तो सो रहा है, तो आपके मन में प्रश्न आएगा कि क्या सो रहा है? नहीं आएगा ना। सो रहा है अपने आप में पूर्ण क्रिया है कि वो सो रहा है। तो ऐसे शब्द जो कर्म की अपेक्षा नहीं करते, जहां ऐसे क्रियाएं जो कर्म की अपेक्षा नहीं करते और न उनकी संभावना होती है, वे शब्द अकर्मक क्रिया कहलाते हैं। तो एक चार्ट के द्वारा आप देखिए कि कैसे ये सकर्मक अकर्मक पहचाने जाते हैं। देखिए, क्रियाओं में कर्म अपेक्षित है और क्रियाओं में कर्म अपेक्षित नहीं है। वाक्य देखिए, नीलेश खाता है, तो यहाँ कर्म क्या है? अप्रकट है, है ना। क्या खाता है प्रश्न क्रिया के साथ करने पर आपको उत्तर अप्रकट ही मिलेगा, रोटी, आम, हम्म, बिस्किट, कुछ भी मिलेगा। तो यहाँ कर्म क्या है? अप्रकट है। खाना सकर्मक है लेकिन कर्म प्रकट नहीं हुआ है। वही नीलेश भोजन खाता है, इसमें क्या हुआ? कर्म प्रकट हो रहा है। तो हम कह सकते हैं कि ये वहां प्रकट कर्म क्या है? भोजन, तो ये सकर्मक हो गया। वैसे ही विपिन लिखता है, यहां भी कर्म प्रकट नहीं हुआ। क्या लिखता है के उत्तर में कुछ भी हो सकता है, कहानी, लेख, हाँ, पत्र, कुछ भी हो सकता है। और दूसरे वाक्य में देखिए, हाँ, विपिन निबंध लिखता है, तो यहाँ क्या हुआ? कर्म प्रकट हो गया। क्या लिखता है का उत्तर हमें प्रकट रूप में निबंध की प्राप्ति हुई, है ना। तो ये हो गया सकर्मक क्रिया। ठीक है, नहीं ये अ, ये सकर्मक क्रिया है। अब देखिए आप अकर्मक क्रिया, राधा हंसती है, राधा हंसती है, यहाँ क्या है? कर्म प्रकट हुआ है? नहीं, अप्रकट है। हंसती है, क्या हंसती है? इस प्रश्न का उत्तर हमें प्राप्त नहीं होगा, इसीलिए ये भी ये अकर्मक क्रिया है।
तो बच्चों, आपको पता चला कि सकर्मक और अकर्मक क्या है? तो यहाँ तक बच्चों, आप हम द्वितीय भाषा के रूप में hindi को पढ़ते हैं तो हमें ये जानकारी प्राप्त होनी चाहिए कि क्रिया की परिभाषा, हाँ, क्रिया का प्रयोग, हम्म, लिंग, वचन, पुरुष, काल के कारण किस प्रकार क्रिया में परिवर्तन आता है, इसका ज्ञान हमें होना चाहिए, क्योंकि यहाँ तक सकर्मक अकर्मक तक हमें परीक्षाओं में पूछा जाता है, ये प्रश्न परीक्षा में आते हैं। तो आपको आ गया होगा सकर्मक और अकर्मक क्रिया क्या है, है ना। तो अब देखिए, सकर्मक क्रिया के भी दो भेद होते हैं। हम्म, सकर्मक क्रिया के दो भेद होते हैं, एक कर्मक क्रिया, द्विकर्मक क्रिया। हम्म, आप उदाहरण देखिए वहां, शीला समाचार पत्र पढ़ रही है, मैंने कार खरीदी। शीला ही नहीं, आप लोग भी विद्यालय में समाचार पत्र पढ़ते हैं ना, हाँ? और ये कह रहा है कि मैंने कार खरीदी। सबका सपना होता है ना कार खरीदने का। तो अब आइए वाक्य की तरफ देखेंगे। यहाँ समाचार पत्र पढ़ रही है, है ना। यहाँ क्या आ रहा है, क्या पढ़ रही है? समाचार पत्र पढ़ रही है। यहाँ कर्म क्या है? एक ही है। वाक्य में एक ही कर्म आ रहा है, मैंने कार खरीदी। क्या खरीदी? कार खरीदी। यहाँ भी एक ही कर्म आ रहा है। वैसे देखिए उदाहरण, विद्यार्थी पुस्तक पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? पुस्तक पढ़ते हैं। और अध्यापिका पाठ पढ़ा रही है। क्या पढ़ा रही है? पाठ पढ़ा रही है। तो यहाँ भी इन वाक्यों को देखिए, इन सभी वाक्यों में एक ही कर्म है बच्चों। हम्म, तो क्रिया के साथ यदि क्या प्रश्न करने पर हमें उत्तर के रूप में निर्जीव संज्ञा के की प्राप्ति हो रही है, हम्म, और वाक्य में एक ही कर्म होने के कारण ये एक कर्मक क्रियाएं हैं। हम्म, तो सकर्मक में एक कर्मक, द्विकर्मक है। आप एक कर्मक समझ गए, जहां वाक्य में एक ही कर्म हो वो एक कर्मक क्रियाएं हैं। अब हम देखेंगे द्विकर्मक क्रिया। तो उदाहरण देखिए, राधा ने नवीन को पुस्तक दी, चरवाहा गाय को घास खिलाती, खिलाता है, डॉक्टर रोगी को दवाई देता है। आप ध्यान से देखिए ये, तो यहाँ क्या है, यहाँ इस इन वाक्यों में दो दो कर्म है। हम्म, जैसे राधा ने नवीन को पुस्तक दी, और चरवाहा गाय को घास खिलाता है। डॉक्टर रोगी को दवाई देता है। तो यहाँ पीले अक्षरों से जो शब्द लिखे हैं वो दोनों भी कर्म है। हाँ, तो पहले वाक्य में देख, देखो, राधा नवीन को पुस्तक देती है। और दूसरा वाक्य हो गया हमारा कि चरवाहा गाय को घास खिलाता है। और डॉक्टर रोगी को दवाई देता है। इन वाक्यों को द्विकर्मक क्यों कहते हैं ये देखिए। यहाँ देती है क्रिया है, क्या देती है? पुस्तक देती है। खिलाता है, क्या खिलाता है? घास खिलाता है। और देता है ये क्रिया है, क्या देता है? दवाई देता है। यानी क्या का उत्तर हमें पुस्तक, घास और दवाई के रूप में प्राप्त हो रहा है, है ना। और किसको, यहाँ किसको का उत्तर हमें प्राप्त हो रहा है, किसको देता है? नवीन को। किसको खिलाता है? गाय को। और दवाई किसको देता है? रोगी को। यानी यहाँ आया है नवीन, गाय और रो, रोगी। तो एक कर्म ये हुआ और एक कर्म ये हुआ। तो इन वाक्य में दो कर्म आए, तो इसलिए इन्हें द्विकर्मक कहते हैं। यहाँ देखिए, ये जो दे क्रिया के पास जो कर्म हो रहा है वह मुख्य कर्म है, यानी ये जो कर्म है ये मुख्य कर्म है, ये मुख्य कर्म है। और मुख्य कर्म कभी भी क्रिया के पास होता है। ये मुख्य कर्म है और क्रिया के पास होता है, क्रिया के पास होता है और ये निर्जीव रूप में होता है।
तो देखिए बच्चों, पुस्तक, घास, दवाई ये मुख्य कर्म है और नवीन, गाय, रोगी ये गौण कर्म है। ये गौण कर्म है और ये क्रिया से दूर रहते हैं और ये सजीव होते हैं। तो आपको पता चला वो ये कि यहाँ इन वाक्यों में दो कर्म हैं, एक मुख्य कर्म है और ये एक गौण कर्म है। जो मुख्य कर्म है वो क्रिया के पास होता है, निर्जीव होता है, और जो गौण कर्म है वो क्रिया से दूर होता है और सजीव होता है। तो बच्चों ये सकर्मक क्रिया के भेद एक कर्मक और द्विकर्मक है। तो ऐसी सकर्मक क्रियाएं जिनके दो कर्म होते हैं वे द्विकर्मक क्रिया कहलाते हैं। ठीक है बच्चों, तो अब हम आएंगे, अभी तक हमारा कर्म के आधार पर क्रिया के भेद हो गए। अब हम पढ़ेंगे संरचना के आधार पर क्रियाएं। तो देखिए, संरचना के आधार पर क्रिया के भेद सामान्य क्रिया, संयुक्त क्रिया, नाम धातु क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया। ये पांच भेद मैंने बताए। एक एक की जानकारी हम प्राप्त करेंगे। सामान्य क्रिया, उदाहरण देखिए, वह आया, प्रख्यात उठा, मेहनत करो, दादाजी ने कहा, राम ने रोटी खाई। तो बच्चों इन वाक्यों में क्या हो रहा है? एक ही क्रिया का प्रयोग हो रहा है। हमने इससे पहले कर्म के बारे में पढ़ा है ना, एक कर्म, द्विकर्म। अब देखिए यहाँ क्रिया के बारे में कि आया, उठा, करो, कहा, हाँ, और खाई। तो देखो वहां प्रख्यात उठ रहा है, मेहनत करो और राम रोटी खा रहा है। चित्रों द्वारा आपको पता चल रहा है ना, यानी एक ही क्रिया का प्रयोग हो रहा है वाक्य में। तो ऐसे वाक्य जिनमें एक ही क्रिया का प्रयोग हो तो वह सामान्य क्रिया कहलाती है। ठीक है बच्चों, अब देखिए संयुक्त क्रिया। उदाहरण देखिए, दादाजी मंदिर जा रहे हैं, वह बोलता गया, मैंने कहानी सुना दी, पिताजी खाना खा चुके हैं। हम्म तो बच्चों यहाँ क्या है? दादाजी मंदिर जा रहे हैं, वह बोलता गया, मैंने कहानी सुना दी, पिताजी खाना खा चुके हैं, जा रहे जा रहे हैं, गया, सुना दी, खा चुके हैं, ये सब क्रिया शब्द है। लेकिन इसमें भी देखिए दो क्रियाएं हैं, एक तो जाना और रहना और है, और एक बोलता और दूसरा गया। हाँ, बोलना भी क्रिया है और जाना भी क्रिया है, और एक सुनाना और देना और खाना चुकना है। यानी एक क्रिया से अधिक क्रियाओं का संयुक्तिकरण हो रहा है, मिल रहे हैं एक से अधिक क्रिया। तो ऐसी क्रियाओं को क्या कहते हैं? संयुक्त क्रिया कहते हैं। हम्म जहां यहाँ देखिए, यहाँ मूल क्रियाएं एक है और उन्हें मदद करने वाली क्रियाएं हैं। ये मदद करने वाली क्रियाओं को सहायक क्रिया या रंजन क्रिया कहते हैं। तो मूल क्रिया वाक्य में देखिए, जाना, बोलता, सुना, खाना, खा चुके ना, खा, ये क्या है? ये मूल क्रियाएं हैं। और रहे हैं, गया, दी, चुके हैं, ये जो शब्द आ रहे हैं ना, इन्हें रंजक क्रिया कहते हैं। यानी कोई भी वाक्य जब एक से अधिक क्रियाओं से संयुक्त होता है तो उन वह संयुक्त क्रिया कहलाती है। तो यहाँ देखिए, यहाँ रंजक क्रिया क्या होती है, जो बाद में आ रही है, मूल क्रिया के बाद आ रही है ना, तो रंजक क्रिया मूल क्रिया के साथ लगकर उसके अर्थ में विशेषता ला देती है। हाँ? रंजक क्रिया को सहायक क्रिया भी कहते हैं, है ना। तो जिस वाक्य में एक से अधिक क्रिया शब्द मिलकर पूर्ण क्रिया का बोध करा कराए, तब वह क्रिया संयुक्त क्रिया कहलाती है। तो हमारे भारत में या हमारी हिंदी में इन संयुक्त क्रियाओं का ही हम अधिक प्रयोग करते हैं। तो दो दो क्रिया, जा रहा है, खा चुका है, ऐसे आते हैं ना ये क्रियाएं जिसमें एक से अधिक क्रिया हो, बच्चों ये संयुक्त क्रिया कहलाती है। अब हम आएंगे नाम धातु क्रिया। तो कुछ क्रियाएं संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण से बनती है। हमने देखा ना कि धातुओं से क्रियाएं बनती हैं, हुँ? लेकिन कुछ क्रियाएं संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण से बनती है। इनमें ना प्रत्यय जोड़कर नाम धातु क्रिया का निर्माण किया जाता है। जैसे संज्ञा शब्द यहाँ देखिए, हाथ, इससे होता है हथियाना।
हम्म? और एक एक संज्ञा शब्द बोलूँगी, बात। हाँ? बात से बनेगा बतियाना। ठीक है? अब सर्वनाम शब्द क्या है? सर्वनाम में अपना प्रयोग करते हैं ना, तो अपना से क्या होगा? अपनाना। हम्म? और विशेषण शब्द है सूखा, और उसमें ना प्रत्यय जोड़ने पर हमें क्या प्राप्त हुआ? सुखाना। ये नाम धातु क्रिया है। वैसे ही गर्म, ये भी विशेषण शब्द है, लेकिन गर्म से क्या बन रहा है? गरमाना। तो ऐसे शब्द, ऐसे संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण शब्द जो क्रिया के रूप में परिवर्तित होकर क्रिया शब्द कहलाती है, उन्हें नाम धातु क्रिया कहते हैं। तो कुछ अनुकरणात्मक शब्द भी क्या होते हैं? क्रिया के रूप में उसका भी परिवर्तन होता है। जैसे झनझन झनझनाना, टप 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 टपाना, थर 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 थराना, है ना? तो ऐसे शब्दों को बच्चों नाम धातु क्रिया कहते हैं। तो अब आएँगे हम चौथे पे, प्रेरणार्थक क्रिया। आप उदाहरण देखिए, अध्यापिका छात्रों से पाठ पढ़वाती है, माँ ने दीदी से खाना बनवाया, माँ राजू को खाना खिलाती है। हुँ? तो इन वाक्यों को देखिए, इसमें क्या हो रहा है कि कर्ता स्वयं कार्य नहीं कर रहा, जैसे अध्यापिका स्वयं पढ़ा नहीं रही बल्कि छात्रों से पढ़वा रही है, हा? और माँ स्वयं खाना बना नहीं रही है बल्कि दीदी से खाना बनवा रही है। हुँ? और राजू, राजू को क्या कर रही है? माँ राजू को खाना खिला रही है। तो बच्चों ऐसे शब्द क्रिया के जिस रूप से ये हमें पता चलता है कि कर्ता स्वयं कार्य न कर कर किसी दूसरे से कार्य को करवाता है या करने की प्रेरणा देता है या दूसरे से कार्य करवाता है, उसे प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। तो बच्चों ये प्रेरणार्थक क्रिया के भी दो भेद हैं। आपको ये भेद बताऊँगी तो आप अपने आप प्रेरणार्थक क्रिया समझ जाएँगे। तो इसके दो भेद हैं, प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया और द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया। प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया वो होती है जिसमें कर्ता स्वयं कार्य करते हुए किसी दूसरे को कार्य करने के लिए प्रेरित करता है, वह प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया है। जैसे कि यहाँ उदाहरण में दिया गया है ना, माँ राजू को खाना खिलाती है। यहाँ माँ स्वयं कार्य कर रही है कि राजू को खाना खिला रही है, लेकिन खाने का कार्य कौन कर रहा है? राजू कर रहा है। तो राजू को वो प्रेरित कर रही है। तो इससे क्या पता चलता कि माँ करता है कार्य करते हुए उसे राजू को प्रेरित कर रही है खाने के लिए, है ना? जैसे जोकर सर्कस में हंसाता है तो वो जोकर क्या है करता है, वो खुद हंसेगा फिर हमें हंसाएगा, यानी हंसने के लिए प्रेरित करेगा। तो ऐसे शब्द, ऐसे क्रिया शब्द जिनसे हमें पता चले कि कर्ता स्वयं कार्य न कर कर किसी दूसरे को कार्य करने के लिए प्रेरित कर रहा है, उसे प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। और जहां कर्ता स्वयं कार्य न कर कर किसी दूसरे से कार्य करवाता है, जैसा कि हमारे पहले और दूसरे उदाहरण में है कि अध्यापिका स्वयं पाठ नहीं पढ़ा रही है बल्कि छात्रों से पढ़वा रही है। वैसे ही माँ स्वयं खाना नहीं बना रही है बल्कि दीदी से बनवा रही है। तो ऐसे जहां कर्ता स्वयं कार्य नहीं करता बल्कि दूसरों से करवाता है, उन्हें द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। तो बच्चों ये पता चल गया ना प्रेरणार्थक क्रिया। अब हम आएंगे पूर्वकालिक क्रिया। इस नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि पूर्वकालिक क्रिया यानी पूर्व में घटित हो गई क्रिया। तो देखिए उदाहरण, श्याम ने पढ़कर टीवी देखा, सीता खाकर विद्यालय गई, पुजारी ने नहाकर पूजा की। इन चित्रों में दिख रहा है ना कि श्याम पढ़कर टीवी देख रहा है, सीता खाकर विद्यालय गई है, पुजारी नहाकर पूजा की। यानी यहाँ मुख्य क्रिया है देखना, विद्यालय गई जाना और पूजा करना करना। तो ये मुख्य क्रिया है और इस मुख्य क्रिया के पूर्व भी एक क्रिया हो गई, जैसे पढ़ना, पढ़कर, खाकर, नहाकर, ये क्रिया, ये भी क्रिया है, ये क्रिया हो गई है, इसीलिए इन्हें कहते हैं पूर्वकालिक क्रिया। यानी मुख्य क्रिया से पूर्व प्रयोग में आने वाली क्रिया पूर्वकालिक क्रिया कहलाती है और इनकी रचना धातु में कर या करके लगाने से होती है। तो बच्चों आपको पूर्वकालिक क्रिया पता चल गई। तो आज हमने क्रिया के प्रकार में हमने पढ़ा है क्रिया के भेद क्या है, एक तो कर्म के आधार पर भेद और एक संरचना के आधार पर भेद। कर्म के आधार पर भेद में हमने सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया पढ़ा है, जो कि आपको यहाँ तक परीक्षाओं में पूछा जाता है कि जिस क्रिया में कर्म की अपेक्षा संभावना होती है, जो क्रिया कर्म की अपेक्षा करते हैं, जिन क्रियाओं का प्रभाव कर्म पर पड़ता है वो सकर्मक क्रिया है, और अकर्मक क्रिया वे है जिनका जिन क्रियाओं का प्रभाव कर्ता पर पड़ता है, वे कर्म की अपेक्षा नहीं करते, है ना। और इसके सकर्मक के दो भेद पड़े हैं हमने, एक कर्मक क्रिया और द्विकर्मक क्रिया, है ना। अब और संरचना के संरचना के आधार पर हमने सामान्य क्रिया, संयुक्त क्रिया, नाम धातु क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया और पूर्वकालिक क्रिया को पढ़ा है। अभ्यास कार्य में देखिए, कुछ आपको एक परीक्षा में ऐसे ही आते हैं कि इसमें वाक्य, क्रिया वाक्य, क्रिया शब्द पहचानिए। मैं चाय पीता हूँ, इसमें क्या होगा? पीता हूँ क्रिया। आशा घर में नाच रही है, नाच रही है क्रिया है। मोहन और राम खेलते हैं, ये भी खेलते हैं क्रिया है। अरुणा सब्जी लाती है, इसमें लाती है क्रिया है। और एग्जाम में पूछा जाता है कि सकर्मक अकर्मक क्रिया पहचानो। जॉन सामान उठाता है, इसमें क्या है? क्या उठाता है? सामान, तो यहाँ कर्म आया ना, इसलिए सकर्मक है। जबकि बच्चा उठता है, यहाँ कर्म है नहीं है ना, ये अकर्मक है। आशा दौड़ रही है, दौड़ना अकर्मक है। लड़का गेंद फेंकता है, यानी फेंक रहा है ना गेंद, यहाँ कर्म आ रहा है ना, इसलिए ये सकर्मक है। बच्चों व्याकरण का अभ्यास करो तो आपको समझ में आएगा। यहाँ देखिए गृह कार्य, क्रिया की परिभाषा लिखकर उदाहरण दीजिए। सकर्मक और अकर्मक क्रिया के बारे में आप क्या जानते हैं, उदाहरण देते हुए लिखिए। हाँ? तो बच्चों आपने क्रियाओं के बारे में जानकारी प्राप्त की, तो एक छोटी सी एक चार लाइन की कविता बोलूंगी कि <clears throat> चलो नई मिसाल हो, जलो नई मशाल हो, बढ़ो नया कमाल हो, रुको नहीं झुको नहीं, बड़े चलो बड़े चलो। तो बच्चों इन्हीं आगे बढ़ते रहिए, अभ्यास करते रहिए। इन्हीं क्रियाओं भरी आशा के साथ मैं मीनाक्षी आपसे विदा लेती हूँ। धन्यवाद।